नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ के लोक पर्व। चूंकि ये जो आपके लिए प्रोग्राम चल रहा है, एसआई प्रोग्राम चल रहा है, स्पेशल बनाया जा रहा है आपके लिए, किसके लिए, एसआई के लिए। तो अगर आप एसआई का अगर पेपर देंगे तो आपको लगभग पंद्रह प्रश्न आने हैं, कहाँ से, छत्तीसगढ़ से। लगभग आपके तीस अंक के प्रश्न यहाँ से आने हैं। और आप देखोगे छत्तीसगढ़ अलग अलग रूप में क्या है, विभाजित है। जैसे आप देखोगे छत्तीसगढ़ का भूगोल, छत्तीसगढ़ की कला एवं संस्कृति, छत्तीसगढ़ की जनजातियां, छत्तीसगढ़ का इतिहास, साथ में आप देखना है आपको क्या, पंचायती राज। उसके बावजूद आपके लिए बच जाता है क्या, आर्थिक सर्वे, और इन सब के बाद बच जाता है आपके पास क्या, current affairs. अगर बोले कि सर अगर इन सब में पढ़ना है तो कहाँ से हमको पढ़ना स्टार्ट करना है, प्रारंभ करना है, तो ये बहुत बड़ी समस्या होती है। तो मैं लिया हूं, आप अगर पीछे देख पा रहे होगे स्क्रीन में लिखा है छत्तीसगढ़ के लोक पर्व। लोक पर्व इसलिए बोल रहा हूं, आपके ऐसे कुछ एकदम क्या है परफेक्ट टॉपिक होते हैं जहां पर अगर आपको दस बार प्रश्न आएगा तो उसमें सात से आठ बार जो प्रश्न आने की प्राथमिकता होती है, प्रियोरिटी होती है, हम उसके अकॉर्डिंग चले। मतलब मैं अगर सेक्शन को डील करने वाला हूं छत्तीसगढ़ का, तो सबसे पहला जो आपके लिए सेक्शन डील किया जाएगा वो सेक्शन आपके लिए रहेगा क्या, छत्तीसगढ़ की कला एवं संस्कृति। उसके बाद पढ़ने वाले हम जनजाति। तो अगर छत्तीसगढ़ के कला संस्कृति में पढ़ेंगे तो हम पढ़ रहे हैं सबसे पहले क्या, छत्तीसगढ़ के लोक पर्व। हम देखते हैं भाई हमारे संस्कृति में क्या होता है, लोक पर्व होता है। तो जान लेते हैं लोक पर्व क्या होता है। क्लियर जी, आप देख रहे हो क्या, अगर यहाँ पे कुछ लोग नाच रहे हैं, यहाँ पुत्रा पुत्री विवाह हो रहा है, आप देख रहे हो यहाँ छेरछेरा। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा होगा श्री कृष्ण जी क्या है, गोबर से निर्मित है। उसके बाद आप इधर देख रहे हो क्या, कुछ लोग कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, गेड़ी चढ़ रहे हैं। तो ये सब चीज क्या होता है हमारे लिए एक लोक पर्व होता है। तो अब एक बार समझ लेते हैं लोक पर्व। लोक पर्व क्या है, लोक आपके लिए एक सामूहिक शब्द है। जब लोगों का एक समूह होता है उसे हम लोग बोलते हैं क्या, लोक। उसके बाद होता है पर्व। अब पर्व सेलिब्रेशन या फेस्टिवल जो होता है आप उसको कैसे समझोगे, देखिए जैसे आप छह दिन काम करते हो, आपको सातवें दिन क्या होता है, छुट्टी की जरूरत होती है। वैसे आप सेम टू सेम देखोगे छत्तीसगढ़ के जो अस्सी से बयासी परसेंट जो क्या है जनता है, यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ की जो जनसंख्या है वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से किससे, कृषि से जुड़ा हुआ है। क्योंकि भाई छत्तीसगढ़ आपके लिए क्या है, धान का कटोरा। अगर छत्तीसगढ़ धान का कटोरा है, अगर यहाँ से अस्सी से बयासी परसेंट लोग प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से किससे जुड़े हुए, कृषि से, तो उनको रेस्ट चाहिए होता।
तो जैसे हम छह दिन के बाद सातवें दिन क्या करते हैं, रेस्ट करते हैं, वैसे आप जब कोई पर्व मनाते हैं तो उस पर्व का कोई धार्मिक या पौराणिक क्या होता है, इतिहास होता है। लेकिन छत्तीसगढ़ में उस धार्मिक और उस पौराणिक इतिहास के साथ आपको एक चीज और होता है क्या, कि अगर हम एक कृषक समुदाय से हैं तो हमको रेस्ट का जरूरत पड़ता है। तो इसी बीच हमारा एक पर्व आता है और हम क्या होते हैं, रिफ्रेश हो जाते हैं, उत्साह और उमंग भर जाता है। क्लियर जी, ये हो गया आपके लिए बैकग्राउंड। तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के अब प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज के इस वीडियो का, जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ के लोक पर्व। देखते हैं भाई हमारा पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपके लिए क्या बोल रहा है, पुत्रा पुत्री विवाह राज्य के किस लोक पर्व से संबंधित है। अगर वो बात करें आपको किसका, पुत्रा पुत्री। अब आपको ये समझना है भाई ये छत्तीसगढ़ी वर्ड है, पुत्रा पुत्री क्या है। अच्छा, <clears throat> आपको पढ़ाने के पहले मैं आपको एक चीज का एश्योरिटी दे देता हूं, आपको गारंटी दे देता हूं, वो चीज है क्या आपके लिए। आप समझे, अगर आप मेरे से पढ़ने वाले हैं, मुझे नहीं पता कि वीडियो 40 मिनट चलेगा कि 50 मिनट चलेगा, लेकिन मैं आपको एक चीज की गारंटी दे देता हूं कि मैं आपको जितनी चीजें पढ़ाऊंगा वो 100% आपको याद होगी। आपको अगर कोई पढ़ाने के पहले आपको ऐसा बोले, उसका मतलब वो कुछ ना कुछ अच्छा बताने वाला है, कुछ बेहतर बनाते बताने वाला है। आपको मैं जो छत्तीसगढ़ पढ़ाऊंगा वो एकदम अलग अंदाज में पढ़ाऊंगा। जैसे आपको छत्तीसगढ़ पढ़ोगे तो एक छत्तीसगढ़िया अंदाज होना चाहिए, एक देसी टच होना चाहिए। उस टच के साथ मैं आपके लिए यहाँ पे उतरूंगा और आपको छत्तीसगढ़ में जो भी समस्याएं आएंगी मैं कुछ आपको छत्तीसगढ़ी शब्द भी सिखाऊंगा। क्लियर जी, आगे बढ़ते हैं। आपको पूछ रहा है छत्तीसगढ़ में पुत्रा पुत्री विवाह किस लोक पर्व से संबंधित है। तो देखिए भाई, हमारे यहाँ क्या होता है, जैसे आप देखोगे कैलेंडर, आप देखोगे माह जनवरी से लेकर कहाँ तक चलता है आपके लिए, दिसंबर। वैसे अगर आप हिंदी माह में चलोगे तो आपका कहाँ से चालू होता है, वो प्रारंभ होता है चैत्र। तो आप याद रखें, सबसे बड़ी एक समस्या ये होती है बच्चों में कि सर हम अगर हिंदी जो आपका कैलेंडर है उसको याद कैसे करें। एकदम आसान है, जैसे आप सीबीजेड गाड़ी चलाते हो तो आपको याद रखना सीबीजेड गाड़ी, अगर ये गाड़ी आपके लिए एंटी ब्रेकिंग सिस्टम है, एंटी ब्रेकिंग सिस्टम मतलब तुरंत ब्रेक मारेंगे चप से गाड़ी खड़े हो जाता है, तो आपको याद रखना सी से चैत्र, बी से याद रखना है आपके लिए क्या, बैसाख, ज से आता है हमारे लिए क्या, जेठ, उसके बाद आता है क्या, अ से हमारे लिए क्या आता है जी, आषाढ़, एस से क्या आता है आपके पास, सावन, उसके बाद बी से आता है आपके लिए क्या, भादो। ये छह आपके माह हो गए। अगर ये माह है तो आपके लिए कितने, लगभग तीस दिन के होते हैं, मतलब ये दो पक्ष में क्या होते हैं, बटे होते हैं। पहला जो पक्ष आता है उसको बोला जाता है आपके लिए क्या, कृष्ण पक्ष, और जो दूसरा पक्ष होता है उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, शुक्ल पक्ष। जो आपके लिए कृष्ण पक्ष होता है उसी को हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं अंधियारी पाख।
बोलते कि नहीं बोलते जी, अंधियारी पाक। और आपके लिए जो क्या रहता है, शुक्ल पक्ष होता है, इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, अंजोरी पाक। अब ये क्या चीज है थोड़ा समझने की कोशिश करिए। जब आप कोई चीज पढ़ रहे हैं तो आपको कंप्लीट आना चाहिए। मतलब अगर मेरा इस वीडियो को आप देख रहे हो, मेरे इस वीडियो को देख रहे हो, तो आपको छत्तीसगढ़ का किसी भी राइटर का बुक पढ़े, किसी भी पब्लिकेशन का बुक पढ़े और कोई सा भी प्रश्न उठाए तो आपको सभी प्रश्न बनने चाहिए और सभी बुक समझ आने चाहिए, तब मेरे पढ़ाने का जो औचित्य है वो पूर्ण होगा। देखिए भाई, बोल रहे हैं अंधियारी पाक। <coughs> शुरू में क्या रहता है आपके लिए, चंद्रमा पूरा गोल रहता है। ये चंद्रमा जो गोल होता है धीरे धीरे क्या होता है, छोटा होता है, एक टाइम के बाद बिंदु हो जाता है, दिखता नहीं है। मतलब पंद्रहवें दिन पे होता है, प-, पहले दिन वो पूरा पूर्ण रूप से क्या होता है, गोल रहता है, और पंद्रहवें दिन क्या होता है, वो दिखना बंद हो जाता है। मतलब ये जो पंद्रहवां दिन रहता है उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, अमावस्या। अब ये शुक्ल पक्ष प्रारंभ होगा तो शुक्ल पक्ष भी प्रारंभ होगा प्रथमक तिथि से होगा, मतलब आपको चंद्रमा अब दिखाई नहीं दे रहा है। और यहाँ से पहले दिन से अगर ये पूरे पंद्रहवें दिन तक आएगा तब आपके लिए जो चंद्रमा रहेगा वो क्या रहेगा, शून्य से लेकर पूरा एक बड़े से गोल से चंद्रमा के रूप में आपको दिखेगा, उसी को बोलते हैं हम लोग क्या, शुक्ल पक्ष। अंजोरी पाक, अंजोर आ रहा है, प्रकाश आ रहा है, लाइट आ रहा है, इसलिए बोल रहे हैं भाई क्लियर। अब आपको समझा रहा हूं ये चैत्र। अब अपन ऑप्शन देखते हैं, पुत्रा पुत्री विवाह। सबसे पहले लिखा है आपके लिए क्या, नवरात्रि। नवरात्रि आपका जो चैत्र होता है, चैत्र के आपके लिए कब, शुक्ल पक्ष में प्रथमा से लेकर नवमी तक, प्रथमा से नवमी तक आपके लिए एक लोक पर्व मनाया जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं भाई, नवरात्रि। क्लियर। अभी इन सब का आपको फोटो दिखाऊंगा, इमेज दिखाऊंगा, वहां इन सबको डील करेंगे। आपको प्रश्न पूछा था क्या, पुत्रा पुत्री विवाह, इसका आंसर है आपके लिए अक्ति। अब अक्ति क्या चीज होता है समझिए। अगर मान लो घर में लड़का है, लोग हैं, अभी लोग अति कर रहे हैं, शादी करने की उम्र हो गया, तो अति, अति से याद रखना है आपको क्या, अक्ति। अगर किसी का शादी करने का मन कर रहा है और वो आदमी अतिच मचा कर रखा है, तब हमारे यहाँ क्या होता है, अक्ति। इसी का आप लोग हिंदी में सुने होंगे, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, अक्षय तृतीया। इसी का हम लोग क्या बोलते हैं जी, अक्षय तृतीया बोलते हैं क्या। उसी में गुड्डा गुड्डी विवाह करते हैं ना, उसी जो हिंदी में गुड्डा गुड्डी बोलते हैं उसी को हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं क्या, पुत्रा पुत्री विवाह। तो पुत्रा पुत्री से याद रखना अति, अति से याद रखना आपको क्या, अक्ति। इसी का हम लोग हिंदी में बोलते हैं क्या, अक्षय तृतीया। अब मान लो आप सोच रहे होगे कि सर हमको अगर शादी करना है, भाग के शादी करना है तो कब करना है। मैं आपको एक डेट बता देता हूं। ये अक्षय तृतीया का जो दिन होता है, जो अक्ति का दिन होता है, पूरा 24 घंटा बिना मुहूर्त के आप शादी कर सकते हो। मतलब विवाह के दृष्टिकोण से पूरे वर्ष का सबसे मंगलकारी तिथि होता है। और इसी दिन पूरे ब्राह्मण समाज में पहले ब्राह्मण का दर्जा एक भगवान को प्राप्त है। नाम क्या है उनका? परशुराम जी। जो परशुराम का क्या है, इसी दिन परशुराम जी का जयंती है, तो इस दिन परशुराम जयंती भी होता है। आपको याद रखना है अक्ति, अगर कोई मचाता है क्या अत्ति। क्लियर जी, आपको याद रख। अब देखो <clears throat> इमेज के लिए चलते हैं। देखिए आपको दिखाई दे रहा है ये नवरात्रि, नवरात्रि के बाद अभी अपन डील कर रहे हैं किसको, अक्ति को। देखिए भाई ये है आपके लिए क्या पुत्रा, और ये है आपके लिए कौन सी पुत्री। यही जो गुड्डा और गुड्डी है यही पुत्रा पुत्री है भाई, तो आपको याद रखना पुत्रा पुत्री मतलब अत्ति, अति से याद रखना है आपको क्या अक्ति। अक्ति जो तिहार होता है उसी में हम लोग क्या करते हैं, पुत्रा पुत्री विवाह। एक चीज को मैं दो बार नहीं दस बार बोलूंगा, आपको याद होना चाहिए। अब समझिए इसकी जो बीवी होगी इसको हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, बाई। अब अगला आपको एक प्रश्न पूछेगा कि यह कौन से मंथ में मनाया जाता है, कौन से माह में मनाया जाता है। तो भाई अगर ये हस्बैंड है तो ये वाइफ है, वाइफ को हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, बाई। अगर ये अच्छा करेगा तो इसकी जो प्रसिद्धि है वो बढ़ेगी, अगर ये कुछ गलत करेगा तब इसकी क्या प्रसिद्धि घटेगी। तो आपको याद रखना अगर ये बाई है तो बाई का क्या होगा जी, साख या तो बढ़ सकता है या घट सकता है। तो आपको याद रखना एक मंथ क्या, बैसाख, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बैसाख। थोड़े देर पहले लिखे थे क्या, तो आपको चलना है किसके लिए, बैसाख के लिए। ये देखिए भाई ये बैसाख पढ़े थे क्या, तो बैसाख आपको शुक्ल पक्ष तृतीया के तिथि पर आपको छत्तीसगढ़ में एक लोक पर्व मनाया जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अगति। अक्ति से आपको प्रश्न दो तीन टाइप का पूछता है। सबसे पहला प्रश्न क्या पूछेगा, पुत्रा पुत्री विवाह पहला। दूसरा पूछेगा राज्य में अक्षय तृतीया किस माह पे पड़ता है, आपको याद रखना है क्या, बैसाख शुक्ल पक्ष तृतीया की तिथि पर पड़ता है करके। क्लियर जी। अगला आपको एक प्रश्न पूछेगा राज्य में परशुराम जयंती कब मनाया जाता है। परशुराम जयंती राज्य बस में नहीं मनाते, पूरे देश में मनाते हैं। आपको याद रखना बैसाख शुक्ल पक्ष तृतीया। क्लियर जी। अगले ऑप्शन के लिए चल रहा है अरवा तीज। ये जो अरवा तीज है अभी आपके लिए ट्रेंडिंग में। आप देखोगे लॉकडाउन के पहले जो पेपर्स आ रहे थे, चाहे छत्तीसगढ़ पीएससी हो चाहे छत्तीसगढ़ व्यापम हो, बहुत आपसे सरल सवाल पूछा जाता था। अब ये प्रश्न थोड़ा चेंज हो गया है, आपको पूछता है अरवा तीज। अरवा तीज कब मनाते हैं? अगर वो बात करे अक्ति का, वो बात करे अरवा तीज का, तो याद रखना अगर दो ठो ए है तो एक और एक, तो दूसरे नंबर में क्या आता है बी, तो आपको याद रखना है दो, तो बी फोर क्या होता है आपके लिए बैसाख। तो आपको याद रखना बैसाख में आपका अक्ति भी मनाते हैं अरवा तीज, ये प्रश्न भी पूछा है। लेकिन अगर रिलेवेंट आंसर अगर बोलोगे इसके हिसाब से तो आपको याद रखना है पुत्रा पुत्री विवाह कब मनाया जाता है, अक्ति तिहार में। अरवा तीज आपको एक बार पेपर में पूछा है कि अरवा तीज कब मनाते हैं, अरवा तीज आपको बताना है कब, वैशाख शुक्ल पक्ष तृतीया। चाहे आप छत्तीसगढ़ पीएससी पढ़ो, छत्तीसगढ़ व्यापम पढ़ो, अगर कोई भी छत्तीसगढ़ का अगर तैयारी कर रहा है, चाहे व्यापम हो पीएससी हो, सबसे प्रश्न बनना चाहिए। अगला बन रहा है क्या? रजुतिया। ये रजुतिया क्या चीज होता है? देखिए भाई, हमारे यहाँ होता है <coughs> जेठ। आप देखोगे जेठ में शादी नहीं होता, बोला जाता है जेठ में जो बड़े भाई की शादी नहीं होती, अगर घर में बड़ा बेटा है, बड़ा पुत्र है, उसकी शादी नहीं होती, तो हमारे यहाँ हम लोग जेठ में नहीं मनाते लोक पर्व। आप अगर सोच रहे होगे सर कि आपके लिए क्या होता है, वट सावित्री होता है, गंगा दशहरा होता है, उसको भी मैं डाला हूँ, लेकिन अभी जेठ वाला जो आपका माह है इसमें डील नहीं कर रहा हूँ। आपको देखना है आषाढ़। आषाढ़ में आपका कब? द्वितीया के दिन। आषाढ़ आपके लिए कब? शुक्ल पक्ष द्वितीय के तिथि पर यहाँ छत्तीसगढ़ में एक लोक पर्व मनाया जाता है, उसी को बोलते हैं रजुतिया। ये रजुतिया होता है, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या? रथ यात्रा। तो आपको याद रखना है भाई रथ यात्रा। अब आप ये सोचोगे कि सर अगर रथ यात्रा है तो तो पुरी से संबंधित है, उड़ीसा से संबंधित है, तो इससे हमारा क्या लेना देना? लेना देना है। समझिए, आप जाओगे छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में आपको लिए एक जिला है, जिले का नाम है गरियाबंद। उस गरियाबंद जिले में आपको एक तहसील पड़ेगा, एक विकास खंड पड़ेगा, उसका नाम है देवभोग। देवभोग में जो चावल होता है उसका नाम समझिए देवभोग। तो जो जगन्नाथपुरी में जो भगवान को क्या चढ़ता है, भोग चढ़ता है, वहां जो अन्न जाता है, जो अनाज जाता है, जो चावल जाता है, वो हमारे देवभोग से जाता है। इसीलिए भाई हम छत्तीसगढ़ में भी क्या मनाते हैं, रजुतिया मनाते हैं, रथ यात्रा मनाते हैं। तो जो रथ यात्रा होता है उसी छत्तीसगढ़ी में हम लोग क्या बोलते हैं, रजुतिया। ये भी प्रश्न अगर आपको पूछेगा तो आप तैयार रहिएगा, आपको कब मनाते हैं हम लोग, आषाढ़ में। तो मैं आपको प्रश्न बल्कि एक बता रहा हूँ, लेकिन उस एक प्रश्न के अंदर आपको बहुत सारे प्रश्नों को बता रहा हूँ, तो आप एकदम ध्यान से कॉपी पेन लेके बैठे। अगर आपको वीडियो एक बार में लेंदी हो, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूं क्योंकि मेरे बहुत सारा चीज बताना है, हो सकता है आपको जल्दी लगे। अब चल रहा हूं मैं अगले अपने दूसरे प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न है जी, ध्यान से देखिए। अब देखिए ये नवरात्रि देखे थे क्या, थोड़ा सा इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। ये है हमारे लिए नवरात्रि। नवरात्रि हमको पहले मंथ और सातवें मंथ में मिलता है। पहले मंथ को हम लोग क्या बोलते हैं, चैत्र, और आपके लिए सातवां मंथ आता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कुंवार। और दोनों के आपके लिए कब जी, आपका शुक्ल पक्ष। जो शुक्ल पक्ष होता है पहले से नौवें दिन तक आपके लिए क्या मनाया जाता है, नवरात्रि। क्लियर। अब आप सोचोगे कि सर ये जो लेडीज है, ये जो लेडीज है वो हंस क्यों रही है, हंस नहीं रही है भाई, बीच में मजाक हो जाता है, इसी को बोलते हैं सेवा करना। ये जो मंडली में जाते हैं और माता को जो सेवा करते हैं, उसको जो पूजा करते हैं, उसी को बोलते हैं सेवा। जैसे नॉर्मल टाइम में हम जो पूजा अर्चना करते हैं, यहाँ पे जब हम लोग क्या करते हैं, नवरात्रि में पूजा करेंगे तब उसी क्या बोलेंगे, सेवा। अगर हम गीत गाएंगे माता का तो उसी को बोलेंगे क्या, जस गीत, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जेवारा गीत।
ये होता है कि नहीं? ये आपको जेवारा गीत, जस गीत आपको पेपर में पूछता है कि छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में मनाया जाता है, आपको याद रखना है क्या? नवरात्रि। आगे चले क्या जी, अगला याद रखना है। देखिए <clears throat> अब ये आपका पुतरा पुत्री देख तो डाले थे, ये आपका लॉकडाउन को दिखा रहा है भाई। अभी देखें आठ जन दस जन जा रहे हैं शादी में, और पहली क्या दो दो हजार लोग आ रहे हैं, लेकिन आप दो हजार रुपए प्लेट का खाना खिला दो, आदमी आपको नुक्स निकाल के जाएगा। तो अब अब हमारा सिस्टम थोड़ा बदला है। कब के बाद? लॉकडाउन के बाद चार जन में भी शादी कर सकते हैं, और भाग के शादी करोगे तब तो हो ही जाता है चार जन में। क्लियर? आगे बढ़े क्या, हरेली पर्व में किसकी पूजा की जाती है? यहां से आपको प्रश्न बहुत सारा बने, अब ध्यान से सुनिएगा। पहले आपके लिखा है क्या, हा से याद रखना और ला से याद रखना, हा से याद रखना हा और ला से याद रखना ला। तो आपके लिए क्या हुआ, हल। तो आपको याद रखना है भाई हल। हल जो होता है इसी छत्तीसगढ़ी में हम लोग क्या बोलते हैं, नांगर। तो ये नांगर आपके लिए क्या होता है जी, कृषि उपकरण। तो आपके लिए हो गया आंसर क्या, कृषि उपकरण की पूजा की जाती है। अब एक कृषि उपकरण क्या चीज होता है, हर वो चीज जो आपको खेती करने में, किसानी करने में हेल्प करता है। अब वो खेती किसानी के लिए हेल्प क्या करता है, अभी आप रिसेंटली दो तीन दिन पहले क्या मनाए हो, हरेली मनाए हो। इसी हरेली में आपके लिए <coughs> क्या हुआ है जी, देखिए आप अगर सूतेंगे, जैसे सूत के उठेंगे आपके, आप उस दिन उठते नहीं हो, हरेली के दिन रहता है, उस दिन आपका जो पिता रहेगा, आपका जो फादर रहेगा, आपका जो बाप रहेगा, लात मार के आपको उठाएगा। किस लिए? आपको बोलेगा भैया जाओ मुरुम चुराव के लाओ। मुरुम में क्या करते हैं अपन जितने, जैसे आपको यहाँ क्या दिख रहा है, कुल्हाड़ी दिख रहा है, यहाँ आपको हंसिया दिख रहा है, ये आपके लिए हथौड़ा हो गया, आपके लिए बौंसला हो गया। हर वो चीज जो आपके लिए कृषि कर्म में क्या होता है, यूज होता है, प्रयोग होता है। आप उस दिन देखते हो आपके घर में अगर ट्रैक्टर है, थ्रेसर है, आपके घर जो भी चीज है, जैसे आपके घर साइकिल होता है, बाइक होता है, सबको हम लोग धोते हैं। आपको याद रखना कृषि उपकरण की पूजा होगी भाई, तो आपको याद रखना कृषि उपकरण की पूजा होगी। क्लियर जी? अब देखिए कृषि उपकरण में जो भी चीज होगा सबका जो बेट होता है उस बेट को किससे बनाया जाता है, लकड़ी से। देखिए ये लकड़ी है, ये लकड़ी, ये सब चीज किससे बना रहता है आपके लिए, लकड़ी का बना होता है। इसीलिए आप देख रहे हो यहाँ हमारे जो कका है वो भी आपके लिए एक लकड़ी में क्या खड़े, इस चीज को क्या बोलते हैं, इस चीज को बोलते हैं हमारे लिए गेड़ी। तो आपको पूछेगा गेड़ी पर्व कब मनाया जाता है, अगर पेपर हार्ड हुआ तो, तो आपको याद रखना है गेड़ी पर्व। गेड़ी पर्व आपके लिए कब मनाया जाता है, सावन अमावस्या। तो आपको याद रखना है भाई सावन अमावस्या को। अब यहां से प्रश्न कितने सारे बनते हैं, देखिए इस गेड़ी पर्व को ही हम लोग क्या बोल रहे हैं जी, हरेली। अब हरेली से आपको पर्व, आपको जो प्रश्न बनेंगे तीन चार। सबसे पहले पूछेगा छत्तीसगढ़ के पहले लोक पर्व की संज्ञा है इसको, पहलो लोक पर्व की संज्ञा है। दूसरा ये आपको ये पूछेगा किनका लोक पर्व है, आपको याद रखना भाई किसानों का लोक पर्व है। क्लियर जी। आपको ये पूछेगा किन का है भाई, इसको और क्या बोला जाता है, हम तो इधर पढ़ चुके हैं क्या, गेड़ी लोक पर्व बोलते हैं। अब देखो इसको कब मना रहे हैं, सावन में। तो आप देखे होंगे घर के आपके बाहर में गोबर से कुछ कुछ चीज बनाते हैं, उसी चित्रकारी का नाम है, और वो चित्रकारी आपको बार बार पूछा जाता है। तो आपको पूछेगा सवनाही, सॉरी सवनाही चित्रकारी कब किया जाता है, तो आपको याद रखना है भाई जो सवनाही चित्रकारी सावन में ही, इसीलिए इसे क्या बोल रहे हैं, सवनाही। तो ये सवनाही चित्रकारी आपको बार बार पूछा जाता है कि सवनाही चित्रकारी छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व से संबंधित है, आपको बताना है भाई क्या गेड़ी पर्व, आपको बताना है क्या हरेली। क्लियर जी। आपको अगर ऑप्शन में गलती से नहीं दिया क्या कृषि उपकरण, हम क्या पढ़े हैं, कृषि उपकरणों की पूजा होती है। अगर मान लो आपको कृषि उपकरण नहीं दिया, आपको याद रखना भाई कृषि में हम लोग पहले किस चीज का, अभी धान बोलते हैं, धान से पहले क्या बोलते थे, कोदो कुटकी। तो अभी आपको रिसेंट एक प्रश्न पेपर में एक आंसर लिया है वो, अब ये याद रखना को, कोदो काट देना और कुटकी के बाजू में डाल देना दाई। अभी आपको प्रश्न में लिया है कृषि उपकरण, आपको आंसर में नहीं था, आंसर में था आपको कुटकी दाई, और वो कुटकी दाई को आंसर लिया है। मतलब कृषि उपकरणों की भी पूजा होती है, कुटकी दाई की पूजा होती है। आप देखियो आपके घर अगर हल होगा, आपके घर नांगर होगा, आपके घर ट्रैक्टर होगा, तब हम लोग उसमें क्या करते हैं, एक चीज को चढ़ाते हैं, चीला चढ़ाते हैं भाई। अब वो चीला किससे बनता है आपके लिए, चावल से। तो इस चीला का नाम पूछेगा, इस चीला का नाम है आपके लिए का गुरहा चीला। गुड़ से बनता है, गुड़ से और चावल से, इसीलिए इस चीला का नाम है आपके लिए क्या, गुरहा चीला। देखिए प्रश्न में आपको कितना सारा प्रश्न पूछ रहा है। एक प्रश्न, सबसे पहली हरेली क्या बोलते हैं, गेड़ी। दूसरा छत्तीसगढ़ का पहला लोक पर्व, किसका पर्व, किसानों का लोक पर्व, किसकी पूजा की जाती है, कृषि उपकरण की, कुटकी दाई की पूजा। सवनाही चित्रकारी किससे संबंधित है, गुरहा चीला किस लोक, सॉरी गुरहा चीला जो लोक व्यंजन है छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में बनाया जाता है। क्लियर। गलती से पेपर मरे जीएल हार्ड हो गया, मनमाड़े पढ़े रहोगे, तत्ते तानी तत्ते तानी ततने जतने पढ़बे उतने हानि निपट लोगे आप। तब क्या याद रखना है, सावन। हम क्या पढ़े थे सबसे पहले C B Z, C B Z हो गया था, उसके बाद क्या पढ़े थे ए बी एस। तो आषाढ़ में रजूतिया पढ़ लिए थे, उसके बाद पढ़ रहे हैं सावन। सावन का पंद्रहवा दिन क्या होता है, प्रेत आत्माएं एकदम अपने आप में चरम पे रहती है, उसी हम लोग उसी दिन क्या मनाते हैं, सावन अमावस्या। उसी दिन हम छत्तीसगढ़ में एक लोक पर्व मनाते हैं, उसी लोक पर्व क्या बोलते हैं, हरेली। अब ये हरेली जो है, एक चीज आपको बताया नहीं मैं क्या, ये हरेली जो है हिंदी का एक वर्ड होता है हरियाली। हरियाली का क्या है, छत्तीसगढ़ी अपभ्रंश है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हरेली। क्लियर। आगे बढ़े क्या जी, अगला प्रश्न। अगर आपको एक बार प्रश्न देख लेते हैं, कृषि भूमि करते हैं क्या, पशुधन का करते हैं? नहीं, हम करते हैं किसका, कृषि उपकरणों का। आगे बढ़े क्या, अगला पढ़ना है हमको। <coughs> अब देखिए अगला पूछ रहा है भादो अमावस्या में कौन सा त्योहार मनाया जाता है। भादो अमावस्या में कौन सा त्योहार मनाया जाता है। अब आपके पास जो सी बी जेड, उसके बाद ए बी एस, मतलब सावन तक खत्म हो गया, पहुंच गए हम लोग कहाँ पे, भादो पे। आप पूछ रहा है भादो अमावस्या, भादो अमावस्या मतलब इधर आपके लिए आएगा क्या, कृष्ण पक्ष, आपके लिए इधर आएगा क्या, शुक्ल पक्ष। तो आपके लिए कृष्ण पक्ष, अगर वो पूछ रहा है अमावस्या, अमावस्या का मतलब है पंद्रहवा दिन, इस दिन क्या मनाया जाता है। अब देखिए ऑप्शन, सबसे पहले लिखा है भोजली विसर्जन, बहुरा चौथ, जन्माष्टमी और पोला। तो हम सब इन सब का पहले तिथि देख लेते। आप अगर पढ़ोगे भादो, तो भादो आपके लिए कब, कृष्ण पक्ष प्रथमा के दिन आपके लिए क्या होता है, भोजली विसर्जन होता है। अब भोजली विसर्जन से भी आपको प्रश्न पूछेगा, भोजली का पहले आप मतलब समझ लीजिए। भोजली का मतलब होता है क्या, भू और प्लस जल। अब आपको लग रहा होगा सर आपको छत्तीसगढ़ी नहीं आती, भैया मैं भी एमटेक किया हुआ हूँ, मेरे भी इंग्लिश आती है। ये क्या होता है, भूजल। भूजल क्या चीज होता है, it is predetermination of course of action of crops as well as the climate in next year. Bhojali क्या होता है, एक पूर्वानुमान होता है। पूर्वानुमान पहले क्या करते थे आप देखोगे, आपको हम लोग बोलते हैं ऋषि, तो ये जो ऋषि है आपका इसी वर्ड से बना है आपके लिए एक वर्ड कौन सा, रिसर्च। तो हमारे जो ऋषि मुनि लोग थे पहले से रिसर्च करके बैठे रहते थे। तो भोजली इसलिए बोया जाता है, नवरात्रि इसलिए बोया जाता था पहले। अभी लोग इस चीज का जो महत्ता है उसको छोड़ दिए। ये भोजली पहले बो के देखते थे, मान लो गांव में दस लोग के घर क्या बोल रहे हैं, भोजली बो रहे हैं, एवरेज निकालते थे। <coughs> कम से कम सात से अधिक लोगों के घर क्या होना चाहिए, जो भोजली बोए हैं वो घना होना चाहिए और पानी वो कम सोखना चाहिए। अगर वो घना हो रहा है तब उस साल लोग क्या करते थे, अधिया और रेघा। अगर आप ग्रामीण अंचल से होंगे तो अधिया और रेघा का आपको मतलब पता होगा। दूसरी बात, अगर पानी वो ज्यादा सोख रहा है, मतलब अगर कोई आदमी अधिया और रेघा ले रहा है या फिर फसल ज्यादा बोने वाला है तो उस साल वो थोड़ा कम कर देता था, सूखा का आशंका होता है। ये हम लोग रिसर्चर लोग हैं भाई, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, आपको याद रखना है। एक लोक पर्व जिसे हम क्या बोल रहे हैं, भोजली विसर्जन। यहाँ से आपको एक प्रश्न पूछेगा, यहाँ तक का कोई नहीं है, मैं बस आपको कहानी बताया कि क्या चीज है। आपको पूछेगा भोजली, ये जल वाट को आपको पकड़ के रखना। जल मतलब क्या, गंगा मैया। आपको एक चीज पूछता है, जब भोजली विसर्जन होता है ना तो गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार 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 छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में किया जाता है, आपको याद रखना है क्या, गंगा मैया। गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार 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 बार। क्लियर जी? वो आपके लिए एक लोक पर्व है, कौन सा? भोजली। लेकिन हमको पूछा क्या वो भादो अमावस्या। दूसरा अपन चल लेते हैं बहुरा चौथ। ये अभी एक बार प्रश्न पूछा है कि बहुरा चौथ छत्तीसगढ़ के किस मंथ में मनाया जाता है। देखिए भाई, बहुरा जो चौथ होता है, अपन क्या पढ़ रहे हैं, भादो कृष्ण पक्ष, ये प्रथमा था, ये भादो कृष्ण पक्ष आपके चतुर्थी के दिन आपको अंदर नहीं घुसा है, वो किस पक्ष में मनाते हैं, सीधा मैं ये प्रश्न में पूछा था कौन से माह, भादो में मनाए थे, थे। क्लियर जी। आगे चले जन्माष्टमी, ये जन्माष्टमी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़े क्या, देखिए ये था आपके लिए भोजली। जब भोजली का विसर्जन होगा, भोजली बिल्कुल नवरात्रि जैसे जेवारा बोलते हैं बिल्कुल वैसे ही होता है, लेकिन जब इसका क्या होता है, विसर्जन होता है, तब आपके लिए क्या गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार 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 किया जाता है। देखिए अगला <clears throat> अगला हम लोग क्या देख रहे हैं, आठे कन्हैया। थोड़ी देर पहले जन्माष्टमी लिखा था ना, तो ये जन्माष्टमी, ये जो जन्माष्टमी है इसी का हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं क्या, आठे कन्हैया। तो आपको याद रखना है भाई ये आठे कन्हैया। अब ये आठे कन्हैया क्या चीज है, जो हमारे भगवान श्री कृष्ण जी हुए हैं वो माता देवकी के आठवें अवतार थे। अगर आठवें अवतार है तो शुरू के जो सात अवतार है वो प्रपंची हरामी जो हमारे मामा थे कौन, कंस, कंस के द्वारा मार दिया जाता है, और आठवें जो पुत्र होते हैं भगवान श्री कृष्ण वो उनको निपटा देते हैं। यही तो हुआ है क्या। तो आपको याद रखना है वो आठवां पुत्र, चूंकि वो भगवान सॉरी जो माता देवकी थी वो दिन भर कहाँ रहती थी, काल कोठरी में रहती थी, तो लगातार अपने सात बच्चों का क्या करी थी जी, एक दो तीन चार पाँच छह और सात, सात बच्चों का पहले दीवार में पूरा फोटो बना के रखी थी, उसके बाद आठवां एक और फोटो बनाई। इसी से प्रमाणित होता था कि हमारे जो आठवें जो पुत्र हुए हैं किन का, माता देवकी का, वो कौन थे हमारे लिए, श्री कृष्ण जी। तो आपको याद रखना है, इसीलिए छत्तीसगढ़ में इसे मनाया जाता है किस रूप में, आठे कन्हैया के रूप में। तो आपको याद रखना है आठे कन्हैया। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अब मैं आंसर तो आपको बता चुका था। अगला देखिए <clears throat> अगला है आपके लिए कौन सा, आप अगर छत्तीसगढ़ से जुड़े होंगे तो ये चीज आपको दिख रहा होगा। आपको क्या होता है, पोला। अब अगर कोई देख रहा होगा ये क्या है आपके लिए ठेठरी, और ये है आपके लिए खुरमी। क्या है जी ये ठेठरी, और ये आपको खुरमी। मान लो मुंह में लालच आ गया होगा तो हम कुछ नहीं कर सक रहे। घर में मम्मी को पापा को बोलिएगा भैया बनाए और चुपचाप खिलाए करके। मैं इस ठेठरी और कुर्मी का आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। आप पहले मनाते हो क्या, तीजा, उसके बाद क्या आता है आपके लिए पोरा। यही होता है क्या, सरासर गलत हो। पहली आपके लिए पोरा मनाया जाता है, बाद में इसके तीन दिन बाद तीसरे दिन क्या मनाते हैं हम लोग, तीजा। हम बात कर रहे हैं किसके लिए, पोरा के लिए। तो हमको बात करना है पोरा के लिए। ये है आपके लिए पोरा, इसको बोला जाता है भैया पोरा या पोला। अब देख रहे हो ये किससे निर्मित है, ये निर्मित है किससे जी, मिट्टी से। और मिट्टी से हम लोग एक और चीज बनाते हैं, वो एक और चीज क्या होता है, ये इस इसको बोला जाता है क्या, नंदिया बैला।
नंदिया बैला। आपको जो प्रश्न पूछेगा वो बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है जी। ये पूछता है पोला कब मनाया जाता है? पोला मनाया जाता है कब आपके लिए? भादो अमावस्या के दिन। क्लियर जी, मतलब भादो कृष्ण पक्ष के पंद्रहवें दिन पे, अंतिम दिन पे आपके क्या होता है, एक लोक पर्व मनाते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पोला। तो ये क्या चीज का बना हुआ है? मिट्टी का। क्लियर। सबसे पहले आपको पूछेगा कि जो पोला है वो किन का लोक पर्व है। आपको बार बार बता दे रहा हूं भाई, किसानों का पर्व है। आपको ऐसे लगता है तीजा और पोरा एक साथ सुनते हो तो माताओं का बहनों का लोक पर्व है, गलत। ये आपको प्रश्न बार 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 पूछता है, किसानों का लोक पर्व है। दूसरा हम लोग क्या कर रहे हैं, नंदिया बैला। आपको पेपर में पूछेगा कि छत्तीसगढ़ का वह कौन सा लोक पर्व है जिसमें बैलों को सजाया जाता है, तो आपको पूछेगा बैलों को सजाया जाता है, तो यही एक लोक पर्व है। कौन सा आपके लिए? पोरा, या इसी बोलते हैं हम लोग पोला। कब मनाते हैं इसको? भादो अमावस्या। क्लियर जी। आप फोटो बार बार देखेंगे, आप वीडियो को देखेंगे, आपको हंड्रेड परसेंट याद होगा, मेरी गारंटी। आगे चले। अच्छा, <clears throat> आपको अगर cgpsc और या फिर आप व्यापम का तैयारी कर रहे हो, एएसआई में इतना ही पूछ सकता है, इससे आगे नहीं पूछेगा। दो प्रश्न, पहला आपके लिए क्या, किसानों का पर्व, दूसरा आपको पूछेगा क्या, बैलों को सजाया जाता है। अगर आप थोड़ा cgpsc व्यापम में डीपर चले तो आपको पूछता है कि जो ठेठरी लो, जो आपका लोक व्यंजन होता है छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में बनाया जाता है। भाई हम लोग बोलते हैं तीजा पोरा और बोलते हैं ठेठरी खुरमी, तो आपको याद रखना है ठेठरी जो है तीजा में बनाया जाता है और खुरमी जो है पोरा में बनाया जाता है। क्लियर। इससे पहले आप केवल दनादन खाए होगे, आपको पता नहीं होगा कब बनाते हैं, लेकिन अगर आप cgpsc की तैयारी कर रहे हो, छत्तीसगढ़ व्यापम का तैयारी कर रहे हो, वो इसका टेस्ट भी पूछ देगा। आप खाक देखिएगा तब बताइएगा। क्लियर जी। और हाँ, आपको अगर पता होगा कि ठेठरी किससे बनता है, खुरमी किससे बनता है, इसका टेस्ट क्या होता है, तो आप बिल्कुल, मैं चाहूंगा कि आप कमेंट करें। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला हमको पढ़ना है क्या, माताओं द्वारा अपने बच्चों के दीर्घायु जीवन के लिए कौन सा व्रत रखा जाता है। बोल रहा है माताओं द्वारा। अब देखो माताओं के क्या होते हैं भाई, बच्चे हैं, और बच्चे एक दिन जब कमर के ऊपर हो जाते हैं, खुद से अपन क्या करना चालू कर देते हैं, चलना चालू कर देते हैं, भागना चालू कर देते हैं, तब माताओं का टेंशन क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तब आपको याद रखना है क्या, कमरछठ, ये आपके लिए क्या है, सही जवाब है। आपको याद रखना है ये छठ वर्ड, आपको ये छठ वर्ड याद रखना है, आपको षष्ठी वर्ड याद रखना है। इसी लोक पर्व में छह प्रकार की भाजी खाते हैं।
छह प्रकार की भाजी का क्या किया जाता है, सेवन किया जाता है। आपको याद रखना छह प्रकार की भाजी, क्लियर जी। दूसरा <clears throat> दूसरा आपको इसी में पूछेगा क्या, दूसरा आपको एक प्रश्न पूछेगा इसी में कि आपको पसहर चावल, आप देखियो ना पसहर चावल का जो प्रसाद है छत्तीसगढ़ के किस आपके लिए किस में लोक पर्व में किया जाता है। एक कमरछठ होता है भाई, कमरछठ में ही पसहर चावल क्या होता है, इसी का प्रसाद बनाया जाता है। दिखाता हूं आपको दिखता कैसे, देखिए ये है आपके लिए भाई भाजी। इसमें कितना प्रकार का भाजी रहता है, छह प्रकार की भाजी। आपको याद रखना ये है आपके लिए पसहर चावल, लाल कलर का चावल होता है। अब इसी लाल कलर के चावल में बचपन में मैं अपनी घटना बता रहा हूँ, सबको ये होता था कि आज घर में पसहर चावल बनाए, घर में माता क्या होती। अच्छा अब इसका पूजा का स्टाइल देख रहे हो, देखे होगे जब आप साथ में गए होगे, लड़के लोग को ऐसे जाना अलाउ नहीं होता, लेकिन लड़का लोग रहे होगे तब गए तक होगे, तब क्या होता है गड्ढा होता है, इसी गड्ढे में शिव और गौरी की पूजा होती है। तत्पश्चात माताएं क्या आती है, घर आती हैं और घर में बाहर में दे कुकुर को, बिलाई को, कौवा को, सबको खिला रहे और घर का बच्चा खुद ही लहक रहा है। लेकिन कंसेप्ट है भाई, कंसेप्ट क्या है इसमें पूछा है क्या, बच्चों के दीर्घायु जीवन के लिए। भाई अच्छा करोगे तब तो आपके साथ अच्छा होगा, इसीलिए पहली बाहर के कुकुर बिलाई खिलाया जाता है, फिर घर के लड़का को, कुकुर बिलाई नहीं होते भाई, घर के लड़का खिलाया जाता है। आपको याद रखना एक चावल, पत्थर चावल, आपको छह प्रकार की भाजी, आपको याद रखना है क्या, बच्चों के दीर्घायु जीवन के लिए एक लोक पर्व जिसे हम क्या बोलते हैं, कमरछठ। <clears throat> दूसरा होता है आपके लिए क्या, नवाखाई। नवाखाई हम लोग कब मनाते हैं जी, दशहरा के दिन। तो आपको याद रखना दशहरा जिस दिन रावण मरता है उसी दिन पहली। तो ये नवाखाई क्या चीज होता है, देखिए अब जब जनजाति पढ़ेंगे, संस्कृति पढ़ेंगे, उसमें मैं अलग से बताऊंगा आपको। देखिए ये होता है भाई आपके लिए क्या, नवाखाई। नवाखाई में कुछ नहीं होता, ये इसको बोलते हैं हम लोग रोट। ये रोट क्या चीज होता है भाई, जैसे खुरमी बनाते, खुरमी किससे बनाते हैं, गेहूं से, और गेहूं के साथ इसी में क्या डला रहता है, गुड़। तो ये अगर बड़े रूप में हुआ और रोटी से और मोटा बनाते, इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, रोट। लेकिन इसमें खास बात ये होती है, इसी दिन आपके लिए क्या, दशहरा के दिन से आपके पास क्या होता है, आपके यहाँ छत्तीसगढ़ में फसल कटाई प्रारंभ होता है। तो जो फसल होता है, धान की जो बाली होती है ना, उसी को बीच में दो तीन ठो बाली तोड़ के लाते हैं और इस जो आपके लिए गेहूं और गुड़ बनाते हैं ना, इसी में पीस के डाल देते हैं और जो आपके आराध्य देवता होते हैं, भगवान होते हैं, उनको समर्पित किया जाता है। इसी को बोलते हैं हम लोग रोट। यहाँ पे आप देख रहे हो ये होता है देवता, इसी देवता में समर्पित कर रहे हैं। चाहे आप पिताजी को देख लो, माताजी को देख लो, ये भैया को देख लो, ये भाभी को देख लो, सब यही काम कर रहे हैं। मतलब अपने आराध्य देव, अपने कुल देव को क्या करते हैं, समर्पित करते हैं। तत्पश्चात इसका क्या उपभोग प्रारंभ करते हैं। ये है आपके लिए कौन सा एक लोक पर्व, नवाखाई। अगला अगला एक बार ऑप्शन देख लेते हैं। अगला आपके लिए क्या था, <clears throat> अगला ऑप्शन है क्या, पीतर पाक। पीतर पाक भारी इंटरेस्टिंग है आपके लिए। अब देखिए आप क्या पढ़े थे? सी बी जेड, उसके बाद क्या पढ़े थे? ए बी एस। मैं चीजों कितने बार लिख दूंगा, अगर आप वीडियो को देखते रहोगे तो आपको याद हो जाएगा। ए बी एस लिखे हैं ना, <coughs> आपके लिए छह महीने खत्म। अब आपके लिए आएंगे कौन? के के। अभी एक के के थे क्या, अचानक क्या हो गया, उनका स्वर्गवास हो गया। ये जो के के थे अच्छे आदमी थे, ठीक है भाई। तो के के, उसके बाद क्या आता है, सबसे पहले कुंवार। कुंवार, अब इसमें भी दो पक्ष रहेगा, कृष्ण पक्ष आपके लिए क्या होगा, शुक्ल पक्ष। तो कुंवार पूरे कृष्ण पक्ष में आपके यहाँ छत्तीसगढ़ में एक पाक मनाया जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पीतर पाक। इसमें क्या होता है आप समझिए, आपको कहानी बता रहा हूं फिर एकदम समझ आए। पीतर पाक केवल वही आदमी मना सकता है जिनके पिता नहीं होते। अब मान लो यहाँ पे एक आदमी है ए, अब इनके पिता नहीं है, ठीक है, और इनके एक दादा हो गए और इनके परदादा। तो जिस आदमी का पिता नहीं होता वो अपने पिछले तीन वंश के लिए क्या, मान लो आप कंसेप्ट को समझिए, मान लो आपके घर एक दादी है, एक दादा है, और आपका दादा है थोड़ा सा लेने वाला आदमी जो पीक राइट हो जाता है, और आपकी दादी है एक नंबर की ललचट्टी। आप देख रहे हो रोड के किनारे एक जगह आपको मंदिर पड़ रहा है, मंदिर मतलब भट्टी, और दूसरा आपके लिए अच्छा, इसको किसी धर्म से मत समझिएगा भाई, ठीक है, जोड़िएगा मत कि सर मंदिर को आप भट्टी बोल दिए, सॉरी मैं गलत बोल दिया। आपको याद रखना है क्या, भट्टी। अगर भट्टी है, बाजू में आपके लिए गुपचुप का क्या लगा हुआ है, ठेला लगा हुआ है, और वहीं पे आप जाओगे और सामने सीधा ट्रक आ रहा है, दादी और दादा दोनों निपट गए, इसी को बोलते हैं अकाल मृत्यु। अगर गलती से अकाल मृत्यु हो जाए और क्या हो जाए, उनकी आत्मा क्या भटकती रहे, तो माना जाता है छत्तीसगढ़ में अगर आपके यहाँ तीन पीढ़ी में कोई आत्मा तृप्त नहीं है तो हम लोग मनाते हैं पीतर पाक। पूरा एक पाक मना रहे हैं, कब? कृष्ण पक्ष में। और पूरे पंद्रहवें दिन में क्या करते हैं अपन, हमारे पितरों को याद करते हैं। इसको दिखाता हूं एक्चुअल में होता कैसे, देखिए <clears throat> ये देखिए, ये होता है पीतर पाक। पीतर पाक में उस दिन हम लोग कौवा खोजते हैं, दूसरे दिन बल्कि कौवा मार दे, उस दिन अपन घर में क्या बनाते हैं, देखिए ये बड़ा, ये फेवरेट चीज होता है भाई। और आपके लिए होता है ये तोरई। तोरई की आपके लिए क्या होता है भाई, सब्जी बनाया जाता है। ये सब श्रद्धा भक्ति पाठ है, इसको नहीं दोगे तो चलेगा, लेकिन आपके लिए क्या तोरई का आपके लिए एक सब्जी बनता है, तोरई का पत्ता होगा, देखिए तोरई पत्ता, ये है आपके लिए तोरई पत्ता। ये तोरई पत्ता में क्या करते हैं, अपने पितरों को क्या करते हैं जी, जो खाना बनाते हैं उसको समर्पित करते हैं, ताकि कई जन घर कहा जाता है ना, ये मोला सताथे, मोर ससुर आवत है, मोर सास आवत, मोला तड़पावत है, ये सब जो तड़पन होता है उससे बचने के लिए हमारे यहाँ क्या किया जाता है, पीतर पाक मनाया जाता है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या? अगला <coughs> अगला प्रश्न है, तीजा या हरितालिका व्रत कौन रखती हैं? अब देखते हैं तीजा, तीजा के ऊपर थोड़ा बात कर लेते हैं। इसमें लिखा ऑप्शन देखना, मैं जानबूझ के चार ऐसे ऑप्शन डाला हूं ताकि आप थोड़ा कंफ्यूज हो। सबसे पहले लिखा है कुंवारी कन्या, सुहागिन स्त्रियां, संतानवती माता या स्त्रियों द्वारा। सबसे पहला ऑप्शन है क्या? कुंवारी कन्या। बात कर रहे हैं निब्बियों का, हाँ इसको निब्बियों द्वारा नहीं रखा जाता, पहले से बता देता हूँ भाई। आजकल आप इंस्टाग्राम स्नैपचैट में देखते हो लड़कियां ऐसे बीच से मांग फोड़ेंगी, उसके बाद क्या कर देती हैं, सुहाग सिंदूर लगा देती हैं, फिर ऐसे जस का तस, ऐसा वाला नहीं, निब्बी लोग नहीं मनाते इसको। हरितालिका तीजा की बात कर रहे हैं, इसको मनाया जाता है किसके द्वारा? सुहागिन स्त्रियों द्वारा। किसके लिए मनाते हैं ये इंपॉर्टेंट है, अपने एटीएम कार्ड के लिए। एटीएम कार्ड मतलब होता है आपके पति के लिए। क्लियर? कहाँ जाके मनाते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, अपने मायके में जाके मनाते हैं। अब क्यों मनाते हैं ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनके जो ससुराल में क्या होता है, एक सास होती है जो इनको सांस लेने नहीं देती, तब चारी चुगली भी करना रहता है ना, तो क्या करोगे, अपने मायके में जाएंगे, अपने पूरे पुराने जितने दोस्त लोग रहते हैं उनके साथ जाके अपने मायके में क्या मनाएंगे इन लोग, निर्जला व्रत। ये प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ का वह कौन सा लोक पर्व है जिसमें महिलाओं द्वारा निर्जला व्रत रखा जाता है। आपको याद रखना है तीजा भाई। क्लियर? तीजा में <clears throat> निर्जला व्रत रखा जाता है। प्रश्न आपको बार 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 पूछता है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में आपके लिए कब तीजा। अब अपन क्या पढ़ रहे थे जी, भादो पढ़ रहे थे क्या? भादो, भादो में अपन क्या पढ़े थे, कृष्ण पक्ष पढ़े थे, और दूसरा आपके लिए क्या था, शुक्ल पक्ष। तो भादो शुक्ल पक्ष तृतीया के दिन पे छत्तीसगढ़ में आपके लिए क्या मनाया जाता है, तीजा। वो तीजा क्या होता है, महिलाएं अपने मायके जाकर निर्जला व्रत रखती है। किस लिए? अपनी पति के दीर्घायु जीवन एवं उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए। तो आपको याद रखना है उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए महिलाओं द्वारा एक व्रत रखा जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तीजा। हम लोग उसी क्या बोलते हैं, हरितालिका। क्लियर जी? आप देखे होंगे क्या होता है, एक तो कोपरा होता है, कोपरा आप जानते हैं ना क्या होता है, उसी कोपरा में रेत से शिवलिंग की पूजा, शिवलिंग बनाया जाता है, तत्पश्चात उसका पूजा किया जाता है। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है आपको क्या, हाँ भाई, तो आपको ऑप्शन है बी, ये नहीं होता संतानवती माता, ये तो कमरछठ रखती है। कमरछठ अपन पढ़े थे क्या, छह प्रकार की भाजी पसहर चावल, वो होता है आपके लिए क्या, कमरछठ। तो आपको याद रखना है क्या, सुहागिन स्त्रियां। अगला <clears throat> अगला प्रश्न है आपके लिए क्या, अच्छा ये है, आप ये चीज देख सकते हो भाई, ठीक है, सब लेडीज लोग एक जगह बैठे हैं और मना रहे हैं अपने लिए क्या, तीजा। अगला प्रश्न है मातर कब मनाया जाता है। अब देखिए छह आपके लिए महीना खत्म हो गया था, C B Z A B S. अब अपन देख रहे थे के के, तो के के में कुंवार देख डाले, कुंवार में आपके लिए पितर पाक खत्म हो गया। अब आ गया आपके लिए कार्तिक।
कार्तिक में भी आपके लिए क्या है जी, कृष्ण पक्ष है, आपके लिए शुक्ल पक्ष है। तो आपको याद रखना है क्या, कृष्ण पक्ष है। कृष्ण पक्ष का पंद्रहवा दिन जिसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, अमावस्या, इस दिन होता है हमारे यहाँ क्या, देवारी। इसी देवारी को हम लोग क्या बोलते हैं, दीपावली। दीपावली को हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं जी, देवारी। उसके बाद दिवाली। <clears throat> अब आपके लिए क्या आएगा, कार्तिक शुक्ल पक्ष, अगला पक्ष आ गया ना। अब इसका पहला दिन, ये पहले दिन में प्रथमा में क्या मनाया जाता है भाई, गोवर्धन पूजा। ये प्रश्न आपको पूछा जाता है कब मनाते हैं, क्लियर जी। आपको याद रखना गोवर्धन पूजा। आपको पूछेगा कार्तिक शुक्ल पक्ष द्वितीय, तो ये जो आपका गोवर्धन पूजा रहता है उसका अगला दिन क्या होता है, आप कमेंट करके मुझे बताएं। अगले दिन मनाते हैं हम लोग क्या, मातर। अब ये आपके लिए आ गया माँ, माँ का भाई क्या होता है, मामा। इसी दिन मनाते हैं हम लोग क्या, भाई दूज। तो आपको ये भी पूछता है कि भाई दूज छत्तीसगढ़ के किस माह में मनाया जाता है, आपको याद रखना है क्या, कब मनाया जाता है भाई, कार्तिक माह में शुक्ल पक्ष द्वितीया के दिन। उसके बाद क्या लिखा है, कार्तिक शुक्ल पक्ष एकादशी, इस दिन क्या मनाते हैं हम लोग, जेठौनी। अब सबको अलग अलग डील करते हैं, देखिए ठीक है। सबसे पहले आपको ये दिख रहा है, ये है आपके लिए कौन सा दिन, गोवर्धन पूजा। आपको ये दिख रहा है गोवर्धन पूजा का दिन। गोवर्धन पूजा से यहां से आपको प्रश्न पूछेगा दो तीन ठो। गोवर्धन पूजा <coughs> गोवर्धन पूजा सबसे पहले आपको पूछेगा किन का परंपरागत पर्व है, आपको याद रखना है भाई राउत जाति का। पहला प्रश्न आपको यहीं पर। दूसरा आपको पूछेगा कि गोबर की विशेष आकृति, गोबर की विशेष आकृति, गोबर की विशेष आकृति छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में मनाया जाता है, ये है भाई विशेष आकृति। आप देखे होंगे जब आपके गांव में गोवर्धन पूजा करते हैं, सब, मैं किसी जात बिरादरी के ऊपर कमेंट नहीं कर रहा हूं, लेकिन सब आधे लोग, आधे ज्यादा गांव में जाओगे तो पीक राइट रहते हैं, और उन लोग क्या करते हैं, गांव के बीच में बहुत सारा गोबर को रख देंगे और पूरे गांव भर के जितनी बर्दी, एक वर्ड यूज कर रहा हूं क्या, बर्दी, बर्दी क्या चीज होता है कोई मेरे को बताएगा, कमेंट करके बताए। बर्दी क्या होता है, जो पशुओं का जो समूह होता है, जो झुंड होता है, उसी छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं क्या, बर्दी। बर्दी के खुर से खुंदवाते हैं। तो ये जो विशेष आकृति है ना, एक बार पीएससी इसको पूछ दिया कि विशेष आकृति क्या चीज होता है। ये विशेष आकृति जो कोमल सर बना है वो होता है, और वो होता है कि आपके लिए भगवान श्री कृष्ण। तो आपको याद रखना है भाई, जब यदुवंशी लोग कर रहे हैं तो इसी वक्त यदुवंशी में एक हमारे कौन है, भगवान श्री कृष्ण जी। भगवान श्री कृष्ण जी की क्या होती है, ये विशेष आकृति होती है। तो आपको याद रखना श्री कृष्ण जी की क्या होती है, विशेष आकृति। अब देखिए, आप जब गोवर्धन पूजा देखने जाओगे तो वहां दोहा गाते हैं।
आप दोहा गाते हैं कुछ भी आए बाएं गा रहे हैं, जैसे मैं जो सुना हूं वो आपको बता रहा हूँ, लबरी के प्यार में मैं लबरा हो गया और तुझको घुमाते घुमाते मैं चितकबरा हो गया, ये सब नहीं गाया जाता। हाँ जरूर रहोगे, लेकिन आप सुने होगे कि नहीं सुने हो। इसमें दोहा पूछा जाता है कि दोहा में क्या गाया जाता है। भाई जब आप पंथी नृत्य देखोगे, पंथी गीत देखोगे तो उसमें क्या रहता है, भगवान सॉरी बाबा जो गुरु घासीदास जी हैं उनके जीवन लीलाओं का वर्णन होता है। वैसे जब आप दोहा पढ़ोगे तो श्री कृष्ण जी के जीवन लीलाओं का क्या रहता है जी, ये जीवन लीलाओं का वर्णन रहता है। तो आपको याद रखना है ये, आपको अगर पेपर हार्ड होगा तो ये भी पूछेगा, तो आप अगर चीजों को पढ़ रहे हैं तो एकदम आत्मीयता से एकदम डीपली पढ़ें। क्लियर जी, आपको याद रखना। अगर पूछेगा कौन से बाजा का प्रयोग करते हैं, हम लोग इसी में करते हैं क्या, गड़वा बाजा। <clears throat> आप देखे होगे ना। और इसी दिन क्या होता है, जिमी कांदा खाया जाता है। जिमी कांदा कुछ दिन फील होता होगा, साल के एक दिन में इसका वेकेशन रहता है भाई, पारी बंधाया एक दिन खाना चाहिए। इस दिन जिमी कांदा को लगता है कि अपुनीज भगवान है, वही जिमी कांदा की याद रखना है। जिमी कांदा खाना कंपलसरी होता है ना, कौन कौन जिमी कांदा नहीं खाओ, खा के देखना भाई कैसे लगता है। ठीक है जी, तो आपके लिए याद रखना है क्या, गोवर्धन पूजा। अगला अगला चलते हैं हम लोग। <coughs> ये है आपके लिए क्या, मातर। तो आपको ये पूछेगा कि मातर कब मनाया जाता है। मातर कब मनाते हैं आपके लिए, कार्तिक शुक्ल पक्ष द्वितीया के दिन ये मातर। अब मातर में आपको दो प्रश्न पूछेगा, सबसे पहली क्या कि मातर या मड़ई के देवता कौन है। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि मड़ई क्या चीज होता है। ये चीज होता है भाई मड़ई, ये मड़ई का मेकिंग हो रहा है और ये मड़ई एक्चुअल में ऐसे दिखता है। आप गांव जाओगे, कहीं पे भी जाओगे, अगर मड़ई देखने जाओगे, मातर देखने जाओगे तो ये चीज दिखता है। और ये चीज को कभी भी जमीन में नहीं रखते जब तक आपके लिए मड़ई खत्म नहीं हुआ। तो इसको क्या बोलते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं क्या, मड़ई। ये मड़ई का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है, निषादों के द्वारा किया जाता है। इसी का हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, केवट। तो आपको याद रखना जो केवट बंधु होते हैं, निषाद बंधु होते हैं, उनके द्वारा इसको बनाया जाता है। लेकिन उसको हाथ में जो रखते हैं, हैंडल करते हैं, होल्ड करते हैं, वो कौन होते हैं, राउत जाति के लोग। तो आपको पूछता है मातर किनका परंपरागत आपके लिए पर्व है, राउत जाति का। तो ये प्रश्न आपको पूछता है बार बार। क्लियर जी। आपको पूछेगा कि अगर दोहा गायन के किसका, किसको समर्पित होता है, श्री कृष्ण जी को समर्पित होता है। आपको याद रखना मातर। <clears throat> आपको पूछेगा आप अगर गए होगे तो एकदम बीचों बीच जहां पे क्या होता है, अखाड़ा होता है, वहां पे ये चीज रहता है। इस भगवान का नाम पूछता है, इस भगवान का नाम है क्या, खोड़हर देव।
तो आपको पूछते हैं कि मातर के देवता कौन है, ये प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता है। खोड़हर देव एक बार और डिप घुस गया कि खोड़हर देव किससे बने होते हैं। ये जो खोड़हर देव होते हैं वो लकड़ी से निर्मित होते हैं। तो आपको याद रखना है भाई, लकड़ी निर्मित होते हैं खोड़हर देव। जैसे आप देखोगे जुआ आप बाएं खेलते हैं छत्तीसगढ़ में, जैसे दिवाली आया मतलब जुआ, उसी जुआ में कुछ गांव में खड़खड़िया चलता है। तो खड़खड़िया चलता है, खड़खड़िया भी देवता माना जाता है किसको, खोड़हर देव को। तो आपको याद रखना है खोड़हर देव, आपको याद रखना है मातर। आगे चले क्या जी, अगला आपको याद रखना है क्या, ये है आपके लिए <clears throat> ये आपको देख के क्या लग रहा है, ये आपके लिए गन्ना है और ये आपके लिए मड़वा बना हुआ है। इसी का हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, जेठौनी, या इसी का हम लोग बोलते हैं क्या, देव उठनी। क्लियर जी, आप हिंदी में पढ़ोगे <coughs> इसी को बोलते हैं क्या, तुलसी विवाह, अपन बोलते हैं ना तुलसी विवाह। तो आपको याद रखना है ये इसी दिन आपका क्या होता है, एक प्रश्न आपको पूछा जाता है छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में आपके लिए क्या गन्ने से मड़वा का निर्माण किया जाता है। ठीक है जी, तो आपके लिए मड़वा मतलब होता है जो आप, आप हिंदी में क्या बोलते हैं इसी को, मंडप। तो आपका जो मंडप होता है उसी छत्तीसगढ़ी में हम लोग क्या बोलते हैं, मड़वा। तो आपको ये प्रश्न बार बार पूछा जाएगा कि गन्ने से मड़वा निर्माण छत्तीसगढ़ के किस लोक पर्व में किया जाता है, वो लोक पर्व आपके लिए कौन सा है, जेठौनी। उसी का हम लोग बोलते हैं देवउठनी, उसी का आप लोग हिंदी में बोलते हो क्या, तुलसी विवाह। आप समझिए इसका इंपॉर्टेंस। अगर आपको पूछा जाएगा कि छत्तीसगढ़ में किस तिथि से विवाह प्रारंभ होता है, मान लो आपको शादी करने का मन होगा, आपके घर वालों का आप बोल नहीं पा रहे होगे कि हमको शादी करना है, यही वो दिन होता है जेठौनी या देवउठनी। इसी दिन से लड़का लड़की देखना प्रारंभ होता है आपके लिए एक विवाह, जिसे हम क्या बोलते हैं, तुलसी विवाह। इसी का हम लोग छोटा दिवाली भी बोलते हैं क्या, छोटी दिवाली। आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न है छेरछेरा पर्व कब मनाया जाता है। आप, आप मेरे एक ना लाइन बताएंगे कि छेरछेरा जब मांगने जाते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं। हम लोग बोलते हैं क्या, छेरछेरा माई कोठी के धान ला हेर हेरा, ऐसा बोलते हैं ना जी। आप समझिए छेर छेरा माई कोठी धान ला हेर हेरा, ये बात कर रहा है किसका, धान का। तो ये कब मनाया जाता है? आप देखो भाई, जिसके पास धान, धान को हम लोग बोल सकते हैं धन, और धन दो लोग के पास होता है, एक आपके किसका, राज्य सरकार के पास, और दूसरा होता है किसके पास, केंद्र सरकार के पास। तो जो राज्य सरकार का हेड होता है उसको क्या बोलते हैं, सीएम, और जो उसका केंद्र सरकार का हेड होता है उसको क्या बोलते हैं, पीएम। तो छेर छेरा दो बार सी बोल रहा है तो हमको दो बार पी देखना है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या, पौष पूर्णिमा, इसी के दिन पे आपको, आपको एक इमेज दिखाता हूं।
आप देख रहे हो कि इधर हमारी माताएं बैठी है, ये है आपके लिए धान। तो क्या बोलते हैं, छेरछेरा माई कोठी धान लहर हेरा। मतलब आप देखो कुकुर डे होता है, बिलई डे होता है, वेलेंटाइन डे होता है, रोज डे होता है, दुनिया भर का डे होता है। आप कभी सोचे हो कि छत्तीसगढ़ में या पूरे दुनिया में कभी रोटी डे क्यों नहीं होता? भाई छत्तीसगढ़ आपके लिए एक ऐसा राज्य है जहां हम लोग छेरछेरा, मतलब एक ऐसा दिन हो रहा है जहां पे कोई आदमी भूखा पेट नहीं सोएगा। ये आपके लिए छत्तीसगढ़ में एक लोक पर्व है, इसी लोक पर्व को बोला जाता है क्या, छेरछेरा। और इसी में जो बच्चे बूढ़े घर आपके जितने लोग जीवित लोग हैं, इच्छुक लोग हैं, जिनको दूसरे घर जाके मांगना है, और इसमें एक चीज मांगा जाता है, वो मेन रूप से होता है धान। और अगर धान से ज्यादा अगर आपको देना है तब आप क्या दोगे, चावल। क्लियर जी। अभी 1 मई 2022 को आईटीआई प्रिंसिपल का एक पेपर हुआ है जिसमें अब वो इस धान से भी अंदर पूछा है। अब वो ऑप्शन दिया था क्या, अनाज, <coughs> दलहन या तिलहन। भैया दलहन और तिलहन का मतलब समझिए, जिसका दाल बनता है उसको दलहन बोलते हैं, जिससे तेल निकलता है उसको तिलहन बोलते हैं। धान जो है बेसिकली किसमें आता है, अनाज। तो आपको पूछा जाता है कि छेरछेरा जो लोक पर्व होता है किस चीज के कटाई के पश्चात, आपको धान, आपका गेहूं, आपका चना, आपका मसूर, किसके कटाई के पश्चात, तो धान के कटाई के पश्चात आपके लिए एक लोक पर्व मनाया जाता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, छेरछेरा। अगर वहां पे ऑप्शन अनाज देगा तो धान किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है, आपको याद रखना है ना। तो अनाज लेना है भाई, आपको धान लेना है, एक लोक पर्व जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, छेरछेरा, माई कोठी धान ला हेर हेरा। अगला चले क्या, अच्छा प्रश्न एक बार देख लेते हैं, ठीक है जी। अब आपको पूछ रहा है वो माघ शुक्ल पक्ष पंचमी, ये आपके लिए आंसर है। अब मैं इसको डील कर देता हूँ, माघ शुक्ल पक्ष पंचमी। अब देखिए पंचमी, आप जब सी बी जेड पढ़े थे उसके बाद क्या पढ़े थे, ए बी एस। अभी आप क्या पढ़ रहे हैं, <coughs> कुंवार, कुंवार के बाद क्या पढ़े हैं, कार्तिक, कार्तिक के बाद आप क्या पढ़े, अघन, अघन के बाद आता है आपके लिए पूस, पूस के बाद क्या आता है आपके पास, माघ, और माघ के बाद आता है आपके पास क्या, फागुन। अब देखिए प्रत्येक अघन गुरुवारी, इसमें क्या होता है, हम लोग अघन गुरुवारी मनाते हैं ना, इसमें किसकी पूजा की जाती है ये पूछा जाता है। इसमें पूजा होता है लक्ष्मी माता का। तो आपको याद रखना है भाई अघन गुरुवारी में किसका पूजा किया जाएगा, लक्ष्मी माता का। माघ शुक्ल पक्ष में पंचमी, अब देखिए ये पांचवा मंथ है आपके लिए सावन, और इधर पांचवा मंथ है आपके लिए माघ। तो जब भी पांचवा मंथ आएगा तो पांचवा मंथ के शुक्ल पक्ष पंचमी के दिन सावन में हम लोग मनाते हैं क्या, नाग पंचमी, और इसमें पांचवा मंथ मनाते हैं हम लोग क्या जी, बसंत पंचमी। तो जब भी आपके लिए क्या दिखेगा, पंचमी वर्ड दिखेगा आपको, सीधा जाना है कि उसके लिए पांचवें मंथ में दो ही आपके लिए लोक पर्व और दोनों में शुक्ल पक्ष पंचमी। अगर वो बात करेगा सावन शुक्ल पक्ष पंचमी में हम लोग नाग पंचमी मनाते हैं, आपको बसंत शुक्ल सॉरी आपके लिए माघ शुक्ल पक्ष पंचमी में देखेंगे तब हम क्या मनाते हैं जी, बसंत पंचमी, मतलब सरस्वती माता का पूजा करते हैं। कब? जब इसी दिन पे इसी टाइम पे आपका जो आम का वृक्ष होता है उसमें क्या लगता है जी, फूल लगता है, उसी को हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, मऊर लगना। आगे चले क्या, अगला हमको याद रखना है भाई। <clears throat> अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है, गंगा दशहरा कब मनाया जाता है? आपको पहली तो कंसेप्ट सुनिए, गंगा माता। अब गंगा माता कहाँ पे रहती है भाई? <clears throat> शंकर जी के सर पे, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, गंगा। गंगा माता वही है ना। तो पहले गंगा माता तो उनके जटाओं पे क्या करती थी, विराजमान थी, वहीं उनका अस्तित्व था। लेकिन हमारे पास एक जन ऋषि हुए भागीरथी, उन्होंने कठोर तप किया और उनके तप के कारण जो आपकी माता गंगा है उनका अवतरण हुआ कहाँ पे, पृथ्वी पे। तो हम लोग क्या करते हैं छत्तीसगढ़ में, अगर एक बड़ा भाई है अब एक छोटा भाई है, अब दोनों को एक शादी हो गया, तो जो इसकी वाइफ आएगी वो कभी भी सर को खुला नहीं रखती, किसके सामने, अपने जेठ के सामने। तो ये गंगा माता का भी क्या बोला है कंसेप्ट, सर में किसके, शंकर भगवान के। और जो छोटे की वाइफ होती है उन उसका सॉरी जो छोटे भाई की जो वाइफ होती है वो इसके बड़े भाई मतलब अपने जेठ के सामने क्या नहीं करती, कभी पल्लू खुला नहीं करती। तो आपको याद रखना है सर, आपको याद रखना है जेठ। तो आपको गंगा से याद रखना है जेठ और दशहरा से याद रखना है क्या, दसवीं। ये पेपर अभी बार, ये क्वेश्चन आपको पेपर में बार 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 पूछ रहा है, तो ऐसे ट्रेंडिंग क्वेश्चन है करके आपको डाल दिया हूं भाई। तो आपको याद रखना है क्या, जेठ शुक्ल पक्ष दसवीं। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला आपके लिए प्रश्न है क्या, ये आपके लिए गंगा माता है। आगे चले, अच्छा अगर आपको इसी में पूछ दे कि छत्तीसगढ़ के किस अंचल में गंगा दशहरा बहुत फेमस है, तो आपको बताना है क्या, सरगुजा। सरगुजा जो आपके लिए अंचल है, सरगुजा जो क्षेत्र है, इस साइड आपके लिए मनाया जाता है क्या, गंगा दशहरा। आगे चले क्या जी, अगला, अगला आपके लिए है क्या, अच्छा देख रहे हो अरवा तीज कब मनाया जाता है। देखिए भाई आज से क्या होता है आपके लिए अति, अति से क्या याद आया आपको, अक्ति। तो जब बात करें वो अक्ति का, बात करे वो किसका, अति का, वो बात करे किसका, अरवा तीज का। ये भी कब मनाया जाता है? <clears throat> अब मैं क्या बोला था, अरवा तीज में क्या होता है, पति पत्नी, पत्नी को हम लोग क्या बोलते थे, बाई। तो आपको क्या बोला था, बाई का जो साख है, तो बाई का साख जो होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बैसाख। तो ये प्रश्न अभी आपको बार बार पूछा जाता है कि अरवा तीज कब मनाया जाता है, आपको याद रखना हमारे लिए दूसरा माह जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, बैसाख। अगला चले क्या, अगला प्रश्न आपको पूछ रहा है क्या, गोवर्धन पूजा एवं मातर किस जाति का या जनजाति का परंपरागत पर्व है। ये अपन देख चुके हैं क्या, राउत जाति। क्लियर जी? ये <clears throat> आप केवट देखिए, केवट में बताया था क्या, आगे चलिए देखिए ये चीज होता है आपके लिए गोवर्धन पूजा। गोवर्धन पूजा के दिन क्या करते हैं, पशुओं की पूजा करते हैं क्या, ये आपके लिए दिख रहा है, ये आपके लिए पशु है, पशु गला में जो आपके लिए क्या एक पट्टानुमा आकृति होता है, एक संरचना होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सुहई। आप अगर छत्तीसगढ़ के होगे तो आपको पता होगा सुहई बोलते हैं। ये सुहई बांधा जाता है कब आपके लिए, गोवर्धन पूजा के दिन, मातर के दिन। और इसका मैं नाम बताया था, इस देवता का नाम क्या था आपके लिए, खोड़हर देव। क्लियर जी? ये था भैया आपके लिए छत्तीसगढ़ के लोक पर्व। मैं कोशिश किया हूं कि मैं जितना आपको बता पाऊं, जितना आपको याद करा पाऊं, सब चीजों को किया हूं। तो जिसमें मैं आपको बार बार बोला हूं, आप, आप छत्तीसगढ़ का कोई सा भी बुक, कोई सा भी पब्लिकेशन का बुक, कोई सा भी सॉल्व पेपर, कोई सा भी अनसॉल्व पेपर, अगर आप छत्तीसगढ़ का लोक पर्व बनाओगे तो मैं उम्मीद करूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि किया हूं कि आपको सब चीजें याद हुई होगी और सभी प्रश्न आपसे बनेगा। क्लियर जी? तो COCO आपके परीक्षा के लिए हमेशा आपके साथ खड़ा हुआ है। तो लास्ट में मैं आपको जाते जाते एक चीज बोलते जाऊंगा कि निरंतर पढ़ते रहिए, निरंतर पढ़ते रहिए और एकदम मन में ठान लीजिए कि जब तक फोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। क्लियर जी? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।